हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? कल एग्ज़ाम है, सभी की साँसें जो है रुकी हुई है, बहुत डर लग रहा है कि क्या करें, कैसे करें, क्या-क्या करना है, किस तरीके की तैयारी होनी चाहिए एग्ज़ाम से पहले। आप सभी इस चीज़ से परेशान हो रहे हैं, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैं आप लोगों के साथ आप लोग आज कुछ समय जो है वो व्यतीत करने के लिए आई हूँ, जिससे कि आप लोगों की टेंशन थोड़ी सी कम हो जाए। तो जैसा कि मैं आपको डे वन से बोलते हुए आ रही हूँ कि बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, आप लोगों ने जो पढ़ा है वो बिल्कुल सही पढ़ा है, सफिशिएंट है, बहुत है। अब नया कुछ भी एड डाउन करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और कुछ छोटी-छोटी सी माइनर सी गलतियाँ जो हम एग्जाम में करते हैं, तो एक-एक करके उन गलतियों पर भी हम एक बार चर्चा करेंगे। बहुत ही छोटा सा सेशन है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, तो अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि ये छोटी-छोटी सी चीज़ें जो होती है वो ही हमें परेशान करती है। सभी को गुड इवनिंग, सभी को, सभी का स्वागत है। एक बार देखिए, सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल आपका एग्जाम जो है वो ऑफलाइन सेशन में होने वाला है, ठीक है। ऑफलाइन होगा, पेपर पेन मोड में आपका एग्जाम होने वाला है, ठीक है। गॉट इट, सभी को मालूम है। किसी का फर्स्ट शिफ्ट में है, किसी का सेकंड है। टाइमिंग आपको मालूम है नाइन थर्टी मॉर्निंग वाली शिफ्ट का है, तो आपको सेवन थर्टी आपका रिपोर्टिंग टाइम है, ये भी ध्यान में रखना है, ठीक है। एक बार यहाँ देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए जो डिटेल ऊपर है वो मैंने हाइड कर दी है, जिसका भी है वो मैं शो नहीं कर सकती थी, ठीक है। आप लोगों ने एडमिट कार्ड निकलवा लिए होंगे, उसमें देखिए एडमिट कार्ड के नीचे कुछ टेस्ट डिटेल दी हुई है। अब यहाँ पे सबसे मेन है कि ये देखिए कि आपका जो एग्जाम है वो फर्स्ट शिफ्ट में है या सेकंड शिफ्ट में है, तो ये देख करके जरूर जाइएगा, क्योंकि कई बार माइनर सी गलती हो जाती है। टाइमिंग देखिए, वो बोल रहे हैं एंट्री टाइम एट सेंटर आपका सेवन थर्टी ए एम आपको मॉर्निंग में पहुंचना है अगर फर्स्ट शिफ्ट में है। सेकंड शिफ्ट में है तो ऐसा ही आपको सेकंड शिफ्ट में भी इस जगह पे देखना है कि क्या लास्ट टाइम है। Nine thirty A M to twelve thirty P M तक आपका एग्जाम रहने वाला है, ये आपको ध्यान में रखना है। एड्रेस बहुत अच्छे से देख करके जाइएगा। नेक्स्ट देखिए कि यहाँ पे जो सेंटर लिखा हुआ है, ये सेंटर और ये centre number, test centre number जो है वो भी देखिएगा, क्योंकि कई बार अलग-अलग गेट होते हैं और हम लोग मिस्टेक कर देते हैं वहाँ पहुँचने में। यूनिवर्सिटीज़ होती है, उनके अलग-अलग डिपार्टमेंट्स के अलग-अलग आपके गेट होते हैं, तो वो आपको देखना है। सिटी कहाँ है आपकी वो देखनी है। ओवरऑल सारी चीज़ें फिल करके अच्छे से देख करके जाइएगा। नेक्स्ट है कि यहाँ पे आपको फोटो जो चिपकानी है, आप चाहें तो घर से चिपका के ले जा सकते हैं, चाहे आप वहाँ सेंटर पे जाके चिपकाएं, ऐसा कोई वो नहीं है जरूरी कि चिपका के ले जाएं। आपका जो लेफ्ट हैंड का थंब है वो आपको घर से लगा के नहीं जाना है, ठीक है। कई महान हस्ती ऐसी होंगी स्टूडेंट घर से फिंगरप्रिंट लगा के जाएंगी, नहीं लगाना है आपको। थंब जो है वहीं पे लगेगा, वहीं आपके कैंडिडेट के सिग्नेचर जो है, आपके इन्विजिलेटर जो है आपके वहीं पे ही आपके साइन होंगे, उन्हीं के सामने, टीचर्स के सामने। तो ये थोड़ा सा विशेष ध्यान रखिएगा। और अगर आपने आधार कार्ड के साथ लिंक करके आपने अगर फॉर्म फिल किया है तब तो कोई टेंशन नहीं है, ये चीज़ बाद में हम देखेंगे, एक बार देखिए। लेकिन जिन्होंने विदाउट आधार कार्ड के अगर नॉन आधार कार्ड में फॉर्म भरा है, डिक्लेरेशन फॉर्म अगर नॉन आधार कार्ड है, तो ये वाला तीन आपके जो एडमिट कार्ड है वो थ्री पेजेस में निकलेगा, जो आपको ज़रूर से याद से निकाल के जाना है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि बाकी के तीन पेपर या दो पेपर हमें काम नहीं आएंगे, ले जाओ, क्योंकि क्या होता है, मैंने क्लास में भी बोला था, सेंटर अगर आपका ऐसी जगह है कि आसपास के 500 मीटर के एरिया में या 100 मीटर के एरिया में भी अगर आपके ई मित्र की शॉप नहीं है, आप बहुत पैनिक करेंगे, पेपर खराब होगा। इससे अच्छा क्यों ना हम ये तीन पेज निकाल के ले जाएं, चाहे हमारा यूज़ हो चाहे ना हो। तो सभी को याद रखना है कि ये निकाल के ले जाएं। इसमें जो डिटेल लिखी हुई है वो फुल आपको फिल करनी है, आपके रोल नंबर, आपके आईडी, जो भी आपने आधार कार्ड के अलावा जो प्रूफ दिया है, ठीक है, तो वो टाइप करना है आपको, शिफ्ट कौन सी है ये सारी, और डेट मेंशन करनी है, एप्लीकेशन आईडी मेंशन करनी है। यहाँ आपके सिग्नेचर होंगे। ओवरऑल ये सारी चीज़ें देखिए आप लोग। तो ये फॉर्म आपको फिल करना है, ये फॉर्म भी आपको वहाँ लेके जाना है। अगर declaration form non Aadhaar card candidate है तो, अगर आपने आधार कार्ड को प्रूफ लगा करके फॉर्म फिल नहीं किया है तो, ठीक है। अब देखिए कि जो हैंडीकैप बच्चे हैं, जो आपके जिन्हें आपको क्या करना है, उन्हें ट्वेंटी मिनट्स एक्स्ट्रा दिए गए हैं, क्योंकि आपका जो EXAM है, आपका जो EXAM है उसमें आपको थ्री आवर मिल रहे हैं। तो यहाँ पे जब तीन घंटे नॉर्मल स्टूडेंट को मिल रहे हैं तो ऐसे विशेष स्टूडेंट को बीस मिनट एक्स्ट्रा दिए जाएंगे, चाहे वो किसी की मदद से कर रहा हो वहाँ पे, चाहे वो स्वयं से कर रहा हो, तो वो बीस मिनट एक्स्ट्रा मिलेंगे। अब आपको जो भी यहाँ पे लिखा हुआ है मैटर, सभी को बहुत अच्छे से मालूम है, आपको फ़ोटोज़ लेके जानी है, दो फ़ोटोज़ वगैरह, वो सारी चीज़ें ठीक है। अब विशेष तौर पे पेन की बात आती है, सब बोल रहे हैं कि पेन जो है वो ब्लैक लेके जाएं, ब्लू लेके जाएं, दोनों ले जाओ, लेकिन हमें ट्रांसपेरेंट पेन लेके जाना है, ट्रांसपेरेंट हो। विशेष तौर पे ध्यान रखना, जेल पेन नहीं होने चाहिए, बॉल पेन होना चाहिए। बॉल पेन आप लोग लेके जाइएगा, एक ब्लैक और एक ब्लू, ठीक है। अगर आपको वहाँ से अगर देते हैं तो बहुत अच्छी बात है, और वहाँ से अगर प्रोवाइड नहीं होता है तो आप अपना लेके जाइए साथ में, ज़्यादा अच्छा रहेगा, ये आप लोग के लिए बेस्ट रहेगा। वहीं आपसे ये इन्होंने दो फोटोज़ मांगी है, कितनी? दो। आप चार फोटो लेके जाइएगा, क्योंकि कई बार जो है फ़ोटो ख़राब भी हो जाती है या खो जाती है, तो ये आपको विशेष तौर पे ध्यान रखना है, ठीक है। और पेन आपको मैंने बता दिया है, पेन आपको लेके जाना है, फोटोज़ आपको लेके जानी है, आधार कार्ड या फिर आपके कोई भी ऐसा आईडी जिस पे आपकी फ़ोटो मेंशन हो, डेट वगैरह सब कुछ अच्छे से लिखी हो। वैसे तो आधार कार्ड लेके जाएंगे तो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है, आधार कार्ड लेके जाइएगा। वैसे पैन कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस, ये सभी चीज़ें भी आपके वैलिड है, फिर भी आप विशेष तौर पे ध्यान रखिएगा। अब नेक्स्ट बात आती है कि हम EXAM के अंदर जो ओएमआर शीट भरी जाएगी हमारी, ओएमआर, विशेष तौर पे ध्यान रखना कि आपको अगर जैसे अभी आरपीएससी ने क्या किया था कि आपको पांच गोले दिए थे, कितने? पाँच गोले आपको आपके सामने ओमार्क शीट के अंदर है। अब ये पांचवा जो गोला है इसका हमें क्या करना है? ये चार तो आपके ए बी सी डी के ऑप्शन है, ए बी सी और डी, और ये ई ऑप्शन है। अब ये ई ऑप्शन का हमें क्या करना है ये विशेष तौर पे ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे अगर जो आपका क्वेश्चन है उस क्वेश्चन का जो आंसर है उसके अकॉर्डिंग तो ये आपको चारों भरने हैं। सपोज दैट कि जो सेकंड नंबर का क्वेश्चन है उसका आंसर आपको नहीं आता है, क्या है, आंसर नहीं आता है, लेकिन उस क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट करना बहुत ज़रूरी है। तो आप क्या करेंगे कि यहाँ पे जो ई वाला ऑप्शन है उसको फिल करना है, और अगर आप लोग फिल नहीं करते हैं तो आपके नंबर माइनस हो जाते हैं, ऐसा आरपीएससी ने कहा था। आरपीएससी के ऐसे रूल थे। अगर सेम रूल अगर अभी भी अगर आपके ओमार्क शीट में लागू होंगे तो आपको ये विशेष तौर पर ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है कि आप ओमार्क शीट जो भरते हैं, आप ओएमआर जो भर रहे हैं उसमें गोले भरने का प्रोसेस होता है कि कई बच्चे जो है वो गोलों पे ऐसे टिक कर देते हैं, कई क्या करते हैं कि गोले में ऐसे ऐसे कर देते हैं और छोड़ देते हैं, ठीक है। कई स्टूडेंट ने सिर्फ आधा भरा और छोड़ देते हैं, ठीक है, तो ऐसे नहीं करना। या क्या करेंगे, यहाँ बीच में ऐसे गोला कर देंगे, ये नहीं माना जाएगा, कंप्यूटर आपका नहीं एग्री करेगा, इसको काउंट नहीं करेगा। आपको पूरे गोले को फिल करना है बहुत अच्छे से, ठीक है, पूरे गोले को आपको अच्छे से फिल करना है, चाहे आप ब्लू पेन से कर रहे हो ब्लैक से, ठीक है। यहाँ आपको पेपर के ऊपर लिखा हुआ आ जाएगा कि ब्लू ले रहे हैं या ब्लैक, या फिर दोनों ही पेन में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं, ये आपको विशेष तौर पे ध्यान में रखना है। तो ये ओमार्क शीट भरने का जो सही तरीका है वो यही है आपका। क्वेश्चन जब अटेम्प्ट कर रहे हो आप लोग बहुत ध्यान से धैर्य के साथ करिएगा, आप लोगों को सब कुछ याद है ऐसा आप लोग फील करिएगा और एक लंबी गहरी सांस लीजिएगा, एकदम रिलैक्स होकर के अपने आप को बोलिएगा आई एम द बेस्ट, मैं बिल्कुल अच्छा हूँ, स्वस्थ हूँ, मैंने जो याद किया मुझे याद है, मैं अच्छे से सारी चीज़ों को कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, ठीक है। अपने आप पे विश्वास रखिए, अपने माता पिता के आशीर्वाद पे विश्वास रखिए, उन्होंने आपको जो आशीर्वाद दिया है या उनकी जो दुआएँ हैं हमेशा आप लोगों के साथ में रहेगी, बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद रहता ही है हमारे साथ। तो ये सारी चीज़ें आप लोग प्रोसेस फॉलो कीजिएगा। अगर कहीं भी और दिक्कत आती है तो मैं आप लोगों के साथ में हूँ, और दिसंबर वाला बैच भी हम जल्दी ही आपके फर्स्ट जुलाई से लॉन्च करने वाले हैं, तो बने रहिए आप सभी Chaitanya Academy के साथ में, और आप सभी बहुत अच्छे से पेपर सॉल्व करके आओ और इस बार JRF क्रैक करके आओ, ठीक है। मिलते हैं एग्जाम के बाद में, सभी को very all the best, thank you so much.